नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल देशी_Agriculture में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मक्का की फसल में लगने वाले इल्लियों के बारे में। दोस्तों एक विशेष प्रकार की इल्ली आ रही है इस साल, इस जिसका नाम है fall vermi arm, fall vermi arm, fall armyworm, fall armyworm उसका नाम है। तो उसके बारे में मैं बताने वाला हूं आपको। तो दोस्तों वीडियो में आप अंत तक मेरे साथ बने रहिए। मैं आपको आप मेरे पीछे जो मक्का की फसल दिखाई दे रही है तो मैं आपको उसमें बताने वाला हूं कि इल्लियाँ किस प्रकार से इसमें लग रही हैं और क्या-क्या नुकसान पहुंचा रही हैं। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों नीचे दिए गए लाल अक्षरों में सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों उसी के साथ एक घंटी का निशान आ गया होगा उस पर भी क्लिक कर दीजिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि हमारी ये मतलब एक मक्का की फसल दिखाई दे रही होगी। तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि इस मक्का में इल्लियाँ किस प्रकार से लग रही हैं, इल्लियाँ मतलब किस प्रकार से इसमें लग रही हो और क्या क्या नुकसान पहुँचा रही है। दोस्तों आप ये मक्के की फसल देख सकते होगे, ये इसमें पोटा है। अब मैं आपको इसमें निकाल के बताता हूँ। दोस्तों ये मैंने पूरा पोटा निकाल दिया। अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये एक पोटा निकाला है मैंने। ये दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये इल्ली है, किस प्रकार से ये इल्ली इसमें चल रही है। तो दोस्तों अब ये क्या कर रहे हैं कि धीरे धीरे पोटे को ख़त्म कर रहे हैं। ये दे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका ये अवशेष बना हुआ है इल्ली का। पोटे को खोलकर देखें तो हम ये है। तो दोस्तों धीरे धीरे ये इल्लियाँ क्या होती हैं कि बहुत ज़्यादा इल्लियाँ हो जाती है। दोस्तों कितनी आसानी से चल पा रही हैं और कितनी बड़ी है ये। दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं आपको इल्लियाँ बता रहा हूँ और आपको अब और दूसरी मक्कियाँ बता रहा हूँ मैं आपको। दोस्तों ये एक इसमें भी इल्लियों का प्रकोप है। और, और मैं आपको बताऊँ तो दोस्तों मतलब बहुत सारे पौधे ऐसे हैं जिसमें इल्लियों का प्रभाव देखा जा रहा है, जिसमें पोटे के अंदर इल्लियाँ मौजूद हैं। दोस्तों एक, एक ये देखिए, एक ये देखिए, इसमें भी इल्ली दिखाई दे रही है। तो मैं आपको निकाल के बताता हूँ। ये मैंने पोटा निकाल लिया है इसका। ये दोस्तों ये देखिए, इसमें भी काफ़ी बड़ी बड़ी इल्ली इसमें भी देखने को मिल रही है। तो दोस्तों ये देखो धीरे धीरे ये चल भी रही है, एक ये नीचे गिर गई। तो दोस्तों मतलब कि हमारे खेत में इस, इस खेत में इल्लियों का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। तो अब इसका समय पर नियंत्रण नहीं किया गया तो दोस्तों ये पूरे खेत की फसल को बर्बाद कर सकते हैं। दोस्तों ये एक, एक, एक इल्ली इसमें भी है।
इस पोटे में इल्ली है। चलो मैं आपको ये भी निकाल के बता देता हूँ। दोस्तों वीडियो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों ये इल्ली ये भी है। तो दोस्तों इस प्रकार से मतलब बहुत सारी मक्का में बहुत सारी मतलब कि इल्लियों का प्रभाव ज़्यादा बढ़ गया है। तो दोस्तों इसके लिए अब इसका समय पर नियंत्रण होना बहुत आवश्यक, लेकिन अगर नहीं हुआ तो ये पूरा का पूरा खेत ये बर्बाद कर देगी। और इससे मतलब कि आप देख पा रहे होगे कि ये जो ऊपर का पोटा होता है, पोटे के मतलब कि अंदर या पोटे के अंदर इल्लियाँ मौजूद होती हैं, तो फिर ये पोटे को ख़राब कर रही हैं और जिससे मक्का में अलग से, जिससे मक्का में मतलब कि कुछ ऊपर वाला जो ऊपर नया पोटा नहीं बन पा रहा है, जिससे पौधे का विकास नहीं हो पा रहा है और उससे आपके इसमें पैदावार आपको नहीं मिलेगी। दोस्तों अब बात करें कि इसका आप नियंत्रण किस प्रकार से कर सकते हैं, तो दोस्तों अब हम इस मक्का में एक दो दिन में स्प्रे करने वाले हैं। दोस्तों या तो हम एम्प्लीगो का, सिजेंटा कंपनी का एम्प्लीगो आता है तो उसका स्प्रे करेंगे दस एम एल प्रति टंकी के हिसाब से, या फिर पी आई का कोस्को उसका स्प्रे भी हम इसमें कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपके भी खेत में आप जाइए और पूरे खेत में इस प्रकार से घूमें और अगर आपके भी मक्का की फसल में इल्लियो इल्लिया का प्रकोप है, इस प्रकार से इल्लिया आपके फसल में लग रही हैं, तो आप जल्दी से उसका निराकरण कीजिए, जल्दी से आप उसमें स्प्रे कीजिए और अपने खेत को मतलब सुरक्षित कीजिए इल्लियों से। तो दोस्तों चलिए चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में।